हालो मैं द्यों लबली और ब्यूट्फिल स्टूडेंस हाव और यौल डूइंग याँ डूइंग वेल आजी रोई वीडियो लेक्च्वर सेरीज रे आमें डाफो डिल पुएम्रो स्टांजा 3 कुँ डिसकोशन करीबा आप पुर्बुरु स्टांजा 1 स्टांजा 2 रो वीड लेखाई ची दो वेप्स बिसाइद देम ड्यांच्ट बट दे आउट्टेट दा स्पार्क्लिंग वेप्स इन ग्ली अपुएट कुद नॉट बट बी गे इन सच जोकन काम्पनी आई गेंच्ट अंगेंच्ट बट लेटिल थर्ट वार्ट वार्ट वेल्ट दो शोर टूम हाड़ ब्रट इस टेंजेट को एक्स्पेन करियो आपूर्बुरू प्रथ में देखी दबा इस टेंजेरे यूज होती बा किछे डिफिकल्ड एक्स्प्रेशन तो प्रथम लाइन ने लेखाईची दा वेप्स बिसाइद देम ड्यांस्ट एट तो आमें जानीचे वेप्स स्पार्कलिंगं fall शोचे इस टेंजेटिब जारो मानेघ होची जहलो सित तापर शोचे अभावल छेंद पैर और हों अवेप्स फार्कलिंग वेप्स इन ग्ली तो गिल होचे इन ज्रो अननद एबों तापर शोचे एस पोईध कुडण बट बड बी गेह होची गेह होची नहीं, और जोखन मनने मन उची आननाद तो खुषी हर्स्च ओलां भाउब सरिंद्ध तर्थ नाउन जार सिंत्थ करिए ऐल्थ नाउन जार मनने मत अननाई, समपद दो पल्स तो गुचुल नाउन शोर अर्थ आटोची दुरस्य व्रत गुचुल प्रॉव जार्माने घृत तो यह थीला इस जज़ाने नी जह जहत एक्सप्लेश तिफिकलस मुट्विट आसले मीनिक आमें जाने गलें यह एप्विम कम एक्स ज़ंजटको आमें तो एक्सपेन करें आमें अम्ति कही परिवा, the waves beside them dance, but they outdated the sparkling waves in glee, इतला शांजात्री रो फास्ट दुई लाइन, कौण नाद the waves beside them dance, but they outdated the sparkling waves in glee, तो देकी बाई, प्रत्थम दुईती लाइन रो कौण एक्सप्लाइन आप। तो प्रथम दूत लाइन को आमें अम्ति कोही परिवा, the waves of the lake were also dancing there, but the dance of daffodils was far better from the waves in comparison to their glee, glee means what happiness, it was as if the golden daffodils and the sparkling waves were having a competition, in which the poet felt that the daffodils were outshining the waves, both the daffodils and the waves danced gleefully, producing a pleasant sight, but the dancing movement of daffodils seemed to be more enchanting in comparison to the dancing waves in the lake, hence the daffodils danced more sprightly than the waves, the waves of the lake were also dancing there, but the dance of daffodils was far better from the waves in comparison to their glee, माने जोदि आमें happiness को नहीं देखिवा, तो ले, dance of the daffodils was far better from the waves, माने waves थारू, बहुत भलो dance पर्फोम कोर थुला के daffodils, in comparison to their glee, in comparison to their happiness, माने daffodils जो happiness रे dance कोर थुला, तो से happiness रे wave गुडिको dance कोर परू नो थिला, तो को अगला थे, the dance of daffodils was far better from the waves in comparison to their glee, इती वाज आजिप, the golden daffodils and the sparkling waves were having a competition, तमाया लागुत्र ला सते जम्ती, एठी golden daffodils ये बंग sparkling wave मधरे, गड़ा competition चलीची, in which the poet felt that the daffodils were outsiding the wave, जो competition ले, poet को लागुत्र ला, जे daffodils माने ही, एठी कों कोर थुला, आउट्साइन कोर थुले wave को, तो wave को आउट्साइनिंग कोर थुले, बाँ wave को टपी जाओ थुले, तैनकर ब्यूटिनेस रे, बोध daffodils and waves dance gleefully, बोध daffodils ये बंग wave gleefully मने खुशी रे dance कोर थुले, आनंदरे dance कोर थुले, प्रेदुस्टिंगे प्रेजान साइट, तो सी जो साइट प्रेदुस कर थुले, एठा बहुत मनोलभा, मनोक्रिनलावली साइट प्रेदुस कर थुले, बट द्यांसिंग मूब्मेंट अब daffodils seem to be more enchanting in comparison to the dancing waves in the leg, ता मने किन्तु dancing movement of daffodils, जोले की more enchanting थीला, अत्यों को मनोलभा कर थीला, युदे में comparison करिबा dancing waves in the leg, hence the daffodils danced more sprightly than the waves, तोले कोरी more sprightly के dance कोर थुले, ना daffodils मने dance कोर थुले, युदेला, श्टांजर प्रत्थम डुई टाइन, एवेजी बात सी स्टांजर ता पर दुई लाइन, ता पर दुई लाइन कोंल खाई सी, ना a poet could not but be gay in such a jokan company, तो प्रत्थम लाइन डाजी कर, ना a poet could not but be gay, तो आर मने कर, ना having such cheerful companions like the dancing daffodils and the sparkling waves, a poet like Wordsworth cannot help being happy, ता मने, ये जो MTA कोट cheerful company मध्यारे, like the dancing daffodils and the sparkling waves, तो the poet William Wordsworth, ये थिरे से खुसी हवा थोड़ा तांग पखर आउकीची चारा ही ना थिला, मने, MTA को से side थिला, जो side रे, तांको भली जोड़े poet, खुसी हवा छड़ा, ये side को देखिला पोरे, तांको पाई आउकीची बाटो ही ना थिला, पोएट कुद ना इट बाट बी गे, तां मने, जो daffodil नो जो लाइबलिनेश, तो शेता जो जो जोड़े अद प्लेजर प्रवाइद ना थोड़ा तो ये पाईट पोएट तो एमने पोएट को हाट रोजे कुण सी लोग, इच बाउन तो गेट हापीनेस, तां मने, खु नहारती हुषिपाई बाता पन छोड निहाती हुषिपाई बाता पन जोड नियुटर शचा जय कन लाता है जय कन मने कन जय कन जय कन means likely to inspire joyfulness and cheerfulness in the expression means the Mary association of nature in other words we can say the Mary association of the waves and the golden duffodils dancing in the glee thousands of golden daffodils dancing sprightly along the sparkling waves constitute the jokan company तले मोठी कॉल कोई लि jokan मने कॉल jokan means likely to inspire joyfulness and cheerfulness तो jokan मने हुची जय likely to inspire joyfulness and cheerfulness, here the expression means the merry association of nature जो नेचर रो जो आशोशेशन, I mean the dance of the daffodils आओ जो dance of the waves, तो यह जो दुई ती नेचर जो आशोशेशन से आशोशेशन को आमे कहिले जो मेरी आशोशेशन को आमे कहिले jokan company, in other words the merry association of the waves and the golden daffodils dancing in the glee thousands of golden daffodils dancing sprightly along the sparkling waves constitute the jokan company, तो what constitutes the jokan company? jokan company को एले कहा को बुझु बुझी हुची thousands of golden daffodils dancing sprightly along the sparkling waves, तो sparkling waves है तो golden daffodils को जो sprightly dance कोरुच आँती, से दीटा मिस्सी गला परे, जो company क्रेट हुची ताक क्वाला jokan company शो, jokan company माने आमे बुझी बुझीले कणो, जह jokan company मीन्स likely to inspire joyfulness चीरफुल नेस मेरी था है ते साइट को आमें जोकन कमपनी बोली को हूँ एट जोकन कमपनी को ही लिए पुझे ले दमेरी आस्वोसियेशन आप नेचर बाह आमें अधर वार रहे को ही परीपार दमेरी आस्वोसियेशन अप दो वेपस अन्द गोल्डे गोल्डेंड वाज शू ही गेज़ड आट देम फर लॉंग ताइम फोर गेटिंग इस सराउंडिंग्स तामने जो लेखाई चीरा गेज़ दान गेज़ड बर लिटील थार तामने एटी देखो गेज़ड जो वाटी दू इथार यू जि़ज़ड गेज़ड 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 तो तो ही गेज़ देम फर लॉंग ताम फर्गेटिंग इच स्राउंडिंग कु भुली तो सी डाफोडिल याओ डैंसिंग वेब कु सी लॉंग ताम बहुँ समय धरी से गेज करीचन थी जो गेज रो माने मोलेटी कहिशरी ची एको लोयरे चाहिंबा ऩख भाने मोब तो साइ ब। ये कुस्ट वेडेटीई को चाहीं रो इती लैवथ फुल कंसेंट्राशन admire स्किर्गेशम olmaz मने मने मेचमरैंज मने जाख मेकवी बौप लॉंघ दोट्रिंग तो ए जू साइज बाफोडिल न जू साइट आप छू साइटता संपुने कूपस कोदेट लिद्वा इना Mün yaz कू भी सव्केजिय खुलिगुन को मानोय कुटेंट और शीरिटल स्व्केज लोश खुलियोसर दहां हर उब no nohel aq Aeghla and completely lost in the beauty of the défGANट tapi इस सुन्दर साइट है completely lost ही जाई थे ले संपुन आपर होजी जाई थे ले एपिर ये जु स्टेंजर हो लास्ट लाइन टाहुची कर ना वार्ट वेल्थ दो शो तु मी हाड़ ब्राट जो अट टाइम ये जु लाइन टे लेकाई ची वार्ट वेल्थ दो शो तु मी हाड़ ब्राट ये लाइन रे जे प्वेट जाते वले सी ब्यूटिफुल साइट अब डाफोडिल्स अड़ दैंसिंग वेप्स काले शेते वले सी रियालाइच कोरी पाले जे इस साइट रू त से प्लेस्रू से तांको घरुको काले किछी दिन परे मेभी आप्टर फ्यू डेज सी रियोलाइच कोले जे अक्शली तांको जो हापीनेस मिली थिला तांको जो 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 पुएट बाइद भीूटफ़ सीन अब डाफोडिल बिसाइद दाइद अवेप सिंद लेख तो यह जो वेट्वुट्फुल डाफोडिल यह प्रपर्टी ओन बाइप पर्षण तो यहाथि वेट्वुुतुल मने करना, हियो वेट्वुनेस ब्राद डाफोडिल ब्राद ताक्कू पोएट कंप्यार करीचनती कहा सोईता वेल्ट सोईता तर्ण करी एई जो कंपारीजनले से जो फिगर आफ स्पीच यूज करीचनती सेटा हुचे कुटे मेटाफ़र एबे तमाने जे में बुझिले जो बोद गोल्डेन दाफुद्रिस और वेपस अब दे लेक वे दाफ़र दिल्स और वेपस अब दे लेक वेड दैंसिंग तो सेमन दे प्रेदूस्ट पिल्जान इफेक्ट वें सीन टोगेधर जितल समान को टुगेधर आमें देखिबा चैनल सेटा पिल्जान इफेक्ट प्रेदुश कर थो ले तो एभरी गोटे बीउटिफुल साइट तो मनटनी मानने मानने मनन घाएगा समेखत दुख जो टेंशन तॉ सेमनो टनी को एज साइटी ए जो बीउट्फुल साइट थो इएगा मनने साइटी माने माने दूरें देखिबा एड़िया बिनाइट रिज शोरो एबंग तंगा सोरो कु मिनिमाईज कर दे इधिला by making him joyful and very happy they brought wealth to the poet, here wealth कहिला में कन बुजिले, now wealth means here wealth means the happiness brought to the poet by the beautiful scene of the dancing daffodils beside the dancing waves in the leg, इधिला इस्टान्जा थ्री रह एक्स्प्लानेशन जदी एस टान्जा थिकु जेम तिक मुँ आगुरु अद्डर स्टान्जा गुरीकु एक्स्प्रेस करीबी ताले एमती कहिबी, नुर्त्य रचु थिला उर्मी मारा डाफो डिल फुलो पासे हैलले उल्लो सित डाफो डिल बली जाउ थिला जल्लो सित धेव आगे एक कभी पाईं एहाठु बड़ा खुसी कथा किछे नाहीं एक हर्ष उल्लो सित आसर अरे जेबे किछी समय दिये भीताई खाली देखु थिली आउ देखु थिली चिंता सुन्य मने केते अमुल्य संपद एही दुर्ष्य राजी मते आनी देई पारे इधिला एज उस्टांजा टी मों बुझ्छे इली ता स्टांजा रो एक्जाक्ट कोड़े ओडियारो पोईटिक मने ओडियारो कभीता करो जदी मों एक्स्प्रेस करी भी ताले एटाइप रे कही भी एपए दखी बाए इस्टांजा रे कौन-कौन स्वों फिगर आफ यूचे इची दौफास जो लाइन्ट आचि दो वेप साइध दें डैंच यू लाइन्ट दा वेप साइध दें डैंस यू लाइन रे प्वेट कॉनफीगर आफ स्पीच उची उचिं भी ना पर्शोनिफिकेशन उच गरी चांदी okay here along with flowers waves who are gifted with the human quality to dance so it he made your flower so it or wave mother human quality on sorry or dance how to carry quality human quality so it's about the way to move the poet human quality the city the city of personification quality what is personification you can see personification is to attribute human characteristics to lifeless objects to lifeless object to human characteristics the bar to set up the figure of speech the personification the way to decide them danced here along with flowers waves who are gifted with the human quality to dance something I would have poetic device in such a jokan company in such a jokan company issue line ray figure of speech the because here the poet considers the daffodil as his buoyant company so it daffodil ko poet karo what a buoyant company will consider karichanthi so it the personification same thing along with flowers waves who are gifted with human quality to dance the same thing this one is about the first one is the personification the word used in the poem like crowd fluttering dancing stretching heads company etc are giving the flowers human qualities यही जो वर्वड को समुमु कहिली, क्राउड, फ्लाटरिंग, ड्यान्सिंग, स्ट्रेच्ट, हेड्स, काम्पनी, यह गुड़ा को समुमन क्वालिटी सोक, बने फ्लावर को दोची, तरुमु यह गुड़ी को सबुजय को पर्षोनिफिकेशन है पारीबौ। सम्ति आउगोटे figure of speech यह जही ची, से figure of speech टाउची alliteration, यह पे alliteration कौन बुज़ी दबा, alliteration is the repetition of the same consonant sound in the same lines of poetry, तो alliteration कहिले, जेते बले, गोटे consonant sound, same consonant sound repeat हब गोटे line रे, गोटे पोएमरो, गोटे line रे, तकला same consonant sound repeat हुए, तको आमे alliteration बली कहु, ए लाइन रे, poet figure of speech भाब परे मध्यों alliteration यूज करी चांदि, क्यम्ति, तो देखो, यह जो line रे लाइन रे लेखाईची, आई gazed and gazed, here the use of G, G sound, gazed and gazed, okay, तो यह गोटे alliteration example, सेम्ति, से लाइन आगोटे मध्यों अची, तप last line, and the use of W, sound in what wealth, तो what रो फास्स लेटर कौन, W, second लेटर, मार तो माने W, W, तो यह जो कुवागला, तो यह जो what wealth the show to me had brought, तो यह जो W repeat हेला, and पुरपुर जो I gazed and gazed, जो G repeat हेला, यह show करूची कौन, तो the repetition of the same consonant sound in the same lines of the poetry, so यह जो दो दो इती वाड कुवागला, जे I gazed and gazed, यहार figure of speech होची alliteration, यह जो ता पर जोटा अच्छी, जे what wealth the show to me had brought, यह जो what a wealth अच्छी, एटाइम मध्यों alliterationल example, तो alliteration माने में बुचिले, alliteration is the repetition of the same consonant sounds in the same lines of the poetry, यह बर्तमान आमें स्टैंजाटी को completely discussion कर देले, ताको आमें explain कले, यह बाँ स्टैंजाटी थी भाँ, figure of speech को मत्यों discussion कले, यह बाँ देखी भाँ, यह बाँ स्टैंजाटी को ने, कौन-कौन सबो exam oriented question ही पारी भाँ, first question देखी भाँ, whom did the daffodils outdo and how, daffodils कहा को टपी जाओ धिला, यह बाँ केमी थी, तो answer कहिले, the daffodils outdid the waves in the lake, the daffodils seem to be dancing like human beings, expressing their joy and energy, when the breeze blew over them, both the flowers and waves seem to be in competition to show their feelings and expressions, ता मने, daffodils outdid the waves in the lake, तो lake रे, wave rod dance को टपी जाओत ला किये न, daffodils, the daffodils seem to be dancing like human beings, expressing their joy and energy, जेम्ति human, जेतावले खुसी ही जाए, तार joy एबंग energy को express करी, शे dance करी थाए, ठीक से परी, जेम्ति when the breeze blew over them, जेतावले शे daffodils लो परे पबन बही जाओतुला, ता शे daffodils गोडिको ठीक सेम्ति मनिश भली तांगा joy आउ energy को express करी, ध्यान्स करतुला, बोथ the flowers and the waves seem to be in competition, to show their feelings and expression, लागुदुला, सते जेम्ति बोथ flower एबंग waves, सेमाने कोड़े competition ल अच्छंति, सेमान को feeling आउ expression को सोह करीबा पाई, नेश्ट कोड़े question ही पारिवा, which jacan company is the poet referring to, एटी poet को jacan company को refer करू जान्ति, तो आमें प्रथमें बुचिवा जे jacan means likely to inspire joyfulness and cheerfulness, जो जो थिरू आमको joyfulness, cheerfulness आमको मेरी थाए, ताकको आमें jacan बोली कोई थाओ, यह दो expression means the Mary association of nature, तो तामने जोकन कोमपनी कोही ले, आमें कोन बुच्वा, the Mary association of nature, आमें other words रे कोही ले, तो आमें other words we can say, the Mary association of the waves and the golden daffodils dancing in the glee, थाओजंस अव गोल्डन दाफodils dancing sprightly along the sparkling waves constitute the jacan company, तो तो जोकन कोमपनी क्ये constitute करू छी, न थाओजंस अव गोल्डन daffodils dancing sprightly along the sparkling waves constitute the jacan company, next question ही पारिवा, which of the two danced more sprightly, the waves और the daffodils, तो इस दूजंग भीतरू, वेब आउ daffodils भीतरू किये अधिक स्प्राइटली dance कर थुला, तो आमें answer एमती कोही पारिवा, बोथ the daffodils and the waves dance gleefully, producing a pleasant sight, but the dancing movement of daffodils seem to be more enchanting in comparison to the dancing waves in the leg, तामने बोथ daffodils ये बोग वेब गिलीफुली dance कर थुले, आनंदर नाचु थुले, producing a pleasant sight, but the dancing movement of daffodils seem to be more enchanting, किन्तो daffodils रो dancing movement बोथ enchanting थे ला, in comparison to the dancing waves in the leg, hence the daffodils danced more sprightly than the waves, next one question ही पारिवा, what is the wealth that the poet is referring to these lines, ये जो दुटी लाइन अच्छी, I gazed and gazed, but little third, what wealth the sword to me had brought, ये जो दुटी लाइन रे, ये पोईट वेल्थ कहा भी सरे कही चान्द, what kind of poetic device is it, ये जो वेल्थ यूज करी, poet, कूप्रकर poetic device यूज करी चान्द, तो आमें आंसर कोही परिवा, here wealth does not mean the property owned by a person, ये ये वेल्थ रो माने नुए जे, आमें जेनरल यामें जाहको wealth कोह प्रपर्टी, तो property owned by a person को ये ये वेल्थ बोली कोहा जाऊनी, here wealth means the happiness brought to the poet by the beautiful scene of the dancing daffodils, beside the dancing waves in the leg, the poetic device used in this line is metaphor, तामने एठी जो poetic device यूज जही ची, एड़ो कामें metaphor बोली आमें कोहू, तो metaphor कोण, ना metaphor होँचे आने implicit comparison between two unlike things, दोई टी, unlike जिन्समाधर जो comparison, तो से comparison कामें metaphor बोली कोहू, जोदि आमें simply बुजिया पाइं चेस्टा करीवा, जे metaphor कोण, ना में जानी बाद जो comparison लाइक यूँ आज लगी था है, यह एगला similar, किन्तु compare ही थी वो without like और आज, मने से comparison लाइक यूज लगी नो थी वो, हैले compare ही थी वो, ताक में metaphor बोली यह में कोही बा, एठी पोईट काहा कूँ, अठी कॉं compare कोई चान थी, किन्तु लाइक याज यूज करी ना हांती, तो नो poetic device रे चोड़ा यूज जेही ची, से टाउची metaphor, So the happiness brought to the poet from the sight of the dancing dapodils and waves, is compare as wealth, सम्ति नेस्ट उड़े क्वेसी ने पारिवा, पीक आउट three words, that means being happy, तो एई जो line रे, एमिती तिनोटी word बाहर करो, जहरो माने हुची happy, तो आंसर काऊं काई बार, the words that mean being happy are glee, gay and jocund, ए तिन्टांको word रो माने हुची being happy, next question नहीं परिवा, how does the poet feel while looking at the dapodil, dapodil को देखिवा समारे poet केमिती feel कुरुद ले, the poet was happy and cheerful in the company of the dapodils, the poet was happy and cheerful in the company of the dapodils, the poet dapodil सहिता, एबंग डफोडल एबंग वेब मान को सहिता, जह को बहुत happy एबंग cheerful फिल कुरुद ले, he continued to gaze at them and observe their merriment, तो से continuously समान को एकल ओरे चाही रोही थिले, एबंग समान को merriment को observe कुरुद ले, next question, what is the impact of jokan company on the poet, ये जो jokan company, I mean the Mary Association of Nature and the Dancing Waves, तो तांकर इंपाक्ट पोएट उपर कौन पड़ी थिला, तो बोथ the golden dapodils and waves of the lake were dancing, they produced a pleasant effect when seen together, such beautiful sight eliminated the poet's monotony, and minimized his sorrow by making him joyful and very happy, they brought wealth of joy to the poet, तां मने आमेटी बुझी बुझी ले, जे बोथ golden dapodils and waves of the lake were dancing, ये बोग समाने pleasant effect show कर थिले, जिता मने together जोदी आमें तांको देख्योग पाऊ थिले, से साइट को together ले, मने आटे टाइम जिता में dancing dapodils and sparkling waves को देखु थिले, तो सेत्रेवरे सेकोट pleasant effects show कर थिले, सुच बीउटिफ़ल साइट eliminated the poet's monotony, ये जो बीउटिफ़ल साइट, से बीउटिफ़ल साइट, poet कर monotony को eliminate कर देथिले, and minimized his sorrow by making him joyful and very happy, दे ब्राच वेल्ट अब जय तो दोबुएट, तो ये थिला डाफोर डिल पोएम्रो स्टांजा 3 रो explanation एबों टारो question answer पून देखावो डाफोर डिल पोएम्रो last stanza I mean stanza 4 कुनी टारो explanation एबों question answer सोईतो that's it for today's video lesson